नमस्कार मैं हूँ जयुतिस कुमार हमारे तिग्गा चैनल में आप सबका स्वागत है चलिए सवाल करके देखते हैं पूरा विडियो को देखिए यह सवाल है देखिए यूपी अलिगर से भुपेंदर कुमार का सवाल है एक हेक्टियर में साढ़े बारा विग्गा होता है तो ओवर्ग मीटर से विग्गा में बदल लिए इसको जानेंगे और दूसरा तीन दसबलो पांच एक पांच तीन हेक्टियर बराबर कितना पक्का बिग्गा और तीसरे सवाल है 0217960 हेक्टियर 018460 हेक्टियर इतना हेक्टियर है तो कितना पक्का बिग्गा और कितना एकड होगा योग टोटाल इसको जानेंगे पूरा विडियो को देखिए छोटा विडियो है पहले ये पहला का देखिए यहां पर एक हेक्टियर है एक हेक्ट्यार बराबर इतना वर्ग मीटर अब एक बीघा में कितना वर्ग मीटर जानने के लिग लिजे एक बीघा एक बीघा बराबर दस हजार बटे बारा दसमलोग पांच भाग कर दिदे इससे तो बराबर 800 वर्ग मीटर इसक्वाइर मीटर होगा इतना इसक्वाइर मीटर होगा एक बीघा बराबर अब आपके पास खतावनी में पलाठ है एक दसमलोग पांच एक जीरो जीरो हेक्टे यार तो इसको मीटर में कनवर्ट कर लिजिए गुड़ा कर दिजिए इकाई दहाई सेकडा हजार दस हजार से तो बराबर होगा ये 15100 वर्ग मीटर होगा लिख लिजिए 15100 वर्ग मीटर कितना बीघा अलिगर में जानने के लिए 800 से भाग कर दिजिए 800 से तो बराबर होगा बराबर किल्कुलेट कर लिजिए इस परकार से इजी तरीका से बदल सकते हैं तीशरा सवाल है तीन दसम लव 5153 हेक्टेयर में कितना पक्का बीघा जानने के लिए 0 दसम लव 2529 से भाग कर दिजिए तो बराबर होगा 13 दसम लव 8 9 9 बीघा होगा इतना पक्का बीघा इस तरह से असानी से बदल सकते हैं अब इसी को अलिगर में जानना चाहेंगे तो देख लिजे इसे भी पूरा विडियो देखे 3.5153 बटे में कर दिजिए 0.0800 बराबर 43.94 बीघा यदि आपके पास अलिगर में डारेक्ट आपके पास हेक्टेर है चाहे 0.05200 हेक्टेर है तो आप हेक्टेर से डारेक्ट बदलेंगे तो 0.08 करके भाग कर दिजिए यदि 00.00 नहीं करेंगे फिर भी इनुस्वार सही आता है अब देखे ये वाला सवाल को जानेंगे पूरा विडियो देखे इसको पहले जोड लिजिए तब एक कड़ाव भीगा निकालेंगे यदि 00.00 का 0 और 6 चाओं को 24 और 8 32 होगा 32 का दो लिख लिजिए ये चारतिया 12 12, 13, 14, 15 और हासिल 3, 18 हुआ 18, 9, 27 का साथ दो हासिल आया 8, 2, 16, 24 हासिल जोड देजिए यहीं पर 25, 25 से और 3 25, 26, 37, 28 होगा यतना 28 दो हासिल आया है ये 3, 4, 5, 4, 9, 10, 11, 12 ये 12 लिख लिजिए और यहां पाइंट कर देजिए ये तरह से आब ओर्ग मीटर से जान रहे हैं तो ओर्ग मीटर में इसको बदल लिजिए गुड़ा 1, 12, सेकड़ा हजार दस हजार इससे गुड़ा कर देजिए तो बराबर होगा ये 12,882 वर्ग मीटर 12,882 वर्ग मीटर होगा ये आपका पाँचो पलाट का इतना छेत्रफल होगा इसको एकड में बदलना चाहेंगे तो एक एकड बराबर होता है 4046,88 वर्ग मीटर होता है एक एकड बराबर इतना वर्ग मीटर होता है इसी से इसको भाग कर देजिए बराबर बराबर 3,881 एकड होगा इतना एकड कितना बीघा जानने के लिए 12,872 बटे 800 कर दीजिए बराबर इस 16,09 बीघा अलिगर बीघा से इतना बीघा होगा और यदि इसको पक्का बीघा में जानना चाहेंगे तो 12,872 बटे 25,39 से भाग कर दीजिए बराबर होता है 5,08 पक्का बीघा ये है चैनल को अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को सेर कीजिए धन्यवाद